नमस्कार, कांतिपूर समाचार मा आज़, सम्भिदान सबाका अद्यचे सुबास नेम्मांको पार्थी प्षरी स्रद्दान जलीका लागी घर में लगियो अंतीम सस्कार भोली नागरेको गुणास सुन्न सरकार ले संचाल मा लेयको हेलो सरकार मा दोस दिन में त्यत्ति सय भन्दा बड़ी गुणासा रुकुम पुर्भको शदर मुकाम, रुकुम पोट बाठ, गोल खाडा मा साड़ी ततकालीन मंत्री परिचत को नेड़ाए शमिदानिक इजदास्ते बदर गरेको समाचार पनी हामी संगा छा पाठेगर को मुखो क्यांचर विरुद्धा को खोब ककस्ते पाउन थाले यो संगाई चाड़ पर्भ सुरु भई सकता पनी कीना बड़ेना बजार मा चहल पहल कारफंडो को अईतिहांसिक सहर हाडी गाउं का संपद्धा सम्रक्षण का लागी गुरुयोजना निर्बार सुरुफ है को समाचार पनी हामी संगा होने चा देश बाहिर को प्रसंग मा उत्तर कोरियाली नेता कीम्र रूसी राष्टपती पुटिन बिस भेट बारता रखेलकुद मा गहरेलू मईदान मा हुनी अंडर-19 साफ च्यांपियनसिप का लागी नेपाली टोली को अभ्यास लगायत का समाचार सुरुगराउं आज का मुख्य समाचार अंतरास्ट्य गिरुहाले एके बर्समा तीन से 62 किलो सुन तसकरी गरेको रहारीको निसकर्स पचास सनाको संजाल मा त्याइस विदेशी संगठित अपराज सहित आठको सुर्मा मुद्दा चलावल से फारिस एसी खारिज करने प्रावधान सईको सिक्षा समदे विदेख समसद मा शिक्षक लाई राजनतिपा प्रतिबंद नीज्य विध्याले लाई बुठी मा लाने पटने निड़े बात पच्छी पटिर सरकार बलकारी अस्पताल मा इमर्जेंसी कोक्षको अवस्था दए निया आकस्निक सेवाख लागी पनी घंटव कूर्ण प्रतिबंद थे था कताई सया अभावत कताई चीके सकप्रित नहीं मुश्किल इकल कोरियाली नेता खीब्र रूसी रवाष्टपती पुटीन विश्मेरवार था सामराज्य बात बिरुद्ध को लड़ाई मा एक जूठ होनी प्रतिवद था वाचीन मा असो चोगते सुरू हुने उन्नाई सों समस्करोर को एसी आर का लाकी नेपाल को तैयारी पुरा 21 करोड बजेत को बेविस्था उन्हें समस्या नरहे को राखे पक्त बनाए शाठी किलो सुन तसकरी प्रकरण को अनुसंधान का क्रमा निपाल प्रहरी को केंद्रय अनुसंधान ब्यूरों CIV ले एक बर्समाई 32 किलो सुन तसकरी भायको निस्कर सनी कारेको छा अंतरवाश्य माफिया ले संजालने तयार पारेरा सुन तसकरी गरने गरेको खुलासा भायको हो CIV को अनुसंधान घेरामा परेका 50 मधे 23 दना विदेशिंडा गरे खुनूले पनी सुन तसकरी मा अंतरवाश्य अपरादिक संजालने प्रयोग भायको देखीन छा प्रहरीको क्यांदेर अंचंधान विवरू CIV ले संतावन देन समा सुन तसकरी प्रकाण को अंचंधान गरेरा आफनो निसकर्च सहितको प्रतिवेदन जिला स्थरकारी उकिल कारलेलाई बुजायको स पचास जना को संजाल तयाद पारेर नेपाल बाट एक बर्षमा 362 किलो स्वन तसकरी भायको निसकर्च CIV को अंचंधान बाट निसकियेको हो पक्राव परेका 32 जनालाई अदालतमा पेसकरना पठाय पनी 14-22 सहित 18 जना फरार को सुझीमा छ CIV ले हंकंग सम्मा पुगेर गरिकों शन्धानले नेपाल मा चीनिया अपरादिक समुहली सब इवन्दा ठूलू संजाल संचालन गरेको खुलेको हो अहिली CIV ले 6 चीनियार तीन चीनियार मुलका 33 देसक नागरिक सैथ 9 बिदेसे पक्राव गरेको छ पक्राव परेका दावा छेरिंगर एलेक्स नेपाल का मुख्य एजेंड भनिये पनी उनी हिरुभन्दा माती अन्ने दोई चीनियार रहेको दिखिये कशन जसली हंकंग बाट आफनो र्याकेट संचालन गरेका थिये चीनिया नागरिक लिन्र लीली हंकंग मा बसेर दावा जीवांग सैथ को लगानी मा नेपाल बाट सुन पठावने गिरुह तयार पारेको खुलेको हो सन 2022 सेप्टेम्बर बाट यता मात्राई 3-62 किलो सुन लियाएको युज सम्मुहली तसकरी के लागे करीब 2 वर्ष अध्यान गरेको थियो नेपाली के नाम मा साथोटा कंपणी खुलेका चिनी आले सुन तसकरी गर्ण प्रयगर्णू परने राजनेतिक समेंत्र तयार पारने जिमेवारी दावा छेरिंगलाई दिये का थिये तरह साथोटा कंपणी का संचालकले एक अरकालाई चिन देनन तसकरी में हंकंका तीन ओटा कंपणी प्रयगभायका संच एक बशमें तीन और पचास करू को सुन लियाएको अन्शंधान बाटा खुलेको सा पैमेंन्स सिस्टममरों कान यूज़ गआयको सहे रहिए नि उंदा लिशंधान क्या स pureinden ment – प्रीवाश्ता में गणभायको आवश्ता चा इसे रहिए दिभी पे немे जोए निथ में जोटन फोटिव यूज़ एको आवस्ता चीन देना तसकर होले नेपाल बाट, बंसार बाट सामान निकालना देखी गोदाम मा पठाउनेर गालने सम्मको जिम्मेवारी फरक फरक बेक्तिलाई दियेको छा, जसले एकरकालाई चिन्देनन। तसकर सम्महली बहिंखाता प्रेग न गरी क्रिप्टो बाट मात्राई कारुबार गरनू डरलाग द अवस्ता भाईको साइवर बिग्या बताऊशन। तसकर को सम्महली संद देजर बाईस सेप्टेमबर एता बाटा मात्रे 322 किलो सुन लियाउन अगी करिब 2 वर्ष निपाल मा ना गरीकता रो राहदानी लिनी। कमपनी स्थाफ़ना गरने देखी वन्चार अध्या गवन्ड राजसुस्तमस सबै सरकारी समेंत्र को काम गरने सैली को अध्यान गरेका थी। अहिले गरीका उन्चंदांड कारवाईली यू संजाल भतकी को दावी CIV को साथ। कमपनी कताविक गर घरक consultants ठाटेत खूर यूब काःसुसरा और शिर्पनी करका थी। इवड़ा पाटों हमले पुरा गरेंगा हो रागी अन्य पाटों अरो लाईजाए खुला राखेर अमसंदान हमले आज बुजाएगा हो CIV ले भन्सार, संगटित अफ्राद, राष्ट बाइंग समंदी कसूर, नागरिकत, राधानीर, अध्या गामन एन समेत का आधार में आठोटा कसूर में मुद्धा चलाओना सिफारिस करेको सा ये सगी बी 248 में लेयेको नौकीली सुनमा चोड़ियेका मावधी खेंद्र का उपादक्सियों, किष्ण बाहदुर महरा का चोरा लाई युरासत में राखेको CIV ले ये सम्हो को अनुशंधान लाई जारी राखेको सा अंतर राष्टी आप राधिक सम्हो को प्रभेस लाई कुसरी नियंतन गरने तेसमा सम्हो को अनुशंधान न सके इसले राष्टी शुरुक से मध्लप छेती निम्तियों न सक्षा सरकारले माध्यमिक सिक्षा परिक्षा ऐसी खारेज गरने प्रस्ताफ सईत को विध्याले सिक्षा सम्हो को अनुशंधान न थाले बच्षे सक्षक हरुलाई राष्णिती पे बंदेश लगाउने करी विध्याले शिच्षा माध्यमिक तो कच्षा 12 सम्हो को परिच्षा राष्टे परिच्षा बोटले लीने प्रस्ताप गरिये को छा कच्षा 10 को अन्तीम परिच्षा मने विध्याले लेनाई लीने उलेक्षा अर्थात अब देखी यसी परिच्षा मने नहुने भाईक्षा अब अईले आमेले प्रस्ताप गरेको विध्याग चाहिए तेई रूप मा पास्वारा आये बने यसी रहा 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 थीछ्त माउच्प को टृच्पान चायाए चायाँ भीडिया शेखे ठीकियर भुर्धी उसको उपलब डिस्टार लाइ वास्तान लाजा गरी है यह की चोटी नमार राखेर पठाया यह अब अबस्था को हामरो मुलूक मा अब स्थाकोतः परिक्षा चायाँ विडियाल इम दिने शिक चेक लैड दिने पंद्दा खेरी तुय शर्ट्रिफिकेर्ट के लुके नुह फद्दे नुध्री मैं और बलुक लग दूरत दिने शिक फेलीय के सीदी अऑव। विदेक मा नीजी विद्याले गुथी मा जाना सकने छन मात्र पनियेको छो, यस्ते ही शिचेको सर्वा बर्वा लगायत को काम पनी स्ताने तहले नहीं गरने छन। विद्याले शिक्षा मा उने राच्निती। पास दसक पची सरकाल ले लेको शिच्छा बिदेक तहरी पच्छे सबल देखे पणी कहीं कमजरी पणी रायको बिग गिये बताऊंचन। बिदेक मां स्तानेर प्रदेश को अतिकार कतवती गरने प्रावडान समेच छन। अले कच्या अर्सम परिक्षा लीने जिम्मवारेट स्ताने तहलाय देखो छन। स्ताने तोय पण। स्वास्ते मां अकस्मात कुनेई समस्य आई आई हामी अस्पताल को आकस्मिक कक्षिय और थात इमर्जेंसी मां जाना शो केहाँ पोगेपसी पकेपनी सहज उपचार पाइन चा भने अपेक्चा होनुँश भाविक पनी हो तुन हाम्रा अस्पताल हरुका इमर्जेंसी कक्षिय को अबस्ता भने दयालाक्तो शो आकस्मिक सेवापना गंटाउं कुर्णू पर्णे मातर होई न, येवटाई सयामा दुई वा तेस्पन्दा बड़ी बीरामी बस्नू पर्णे बाध्धिता पने शाँ अस्पताल का इमर्जेंसी कच्चियोर को अबस्ता लथालिंगा होदा पनी सुधार तर्फ सलकार को देहान को आगो छाईना देशकाई सबै बंदा जेठो काटमंडो को बीर अस्पताल मा आकस्मिक सेवाका लागी 45 वडा सया छन तर्फ यो अस्पताल मा दैनिक 114 जाना सम्मा बीरामी आकस्मिक सेवाका लागी आउंशन बीरामी को चाप बहे पनी ठाउं अबाबंदा एवटेई सया मा एक मंदा बडिलाए राखेरा उपचार गराउनू परने बाद देता छ काश्मिक सेवाका बीरामी इमर्जेंसी उपचार का लागी आउंशन बत्ती सया को यहांको इमर्जेंसी कक्षे संदई भरी बराव उन्छा कती पएलाईता अन्यत्र पठाउनू परेको अस्पताल प्रसासन ले जनाएको छ यता पएलाईती सया को इमर्जेंसी कक्षे रहेको पाटन अस्पताल मा पनी दैनिक डेल सया को आरा आरी मा बिरामी आउँछन आकस्मिक सेवाली ना यहां पनी कुर्णू परने बाद देता छ कर्फमन्दू मा मात्रवाईन देश बरका आस्पताल को इमर्जेंसी को अवस्ता प्राय उस्ताई छ कतै सेवा पाउने मुश्किल छा बने कतै गंटाउं बस्ता पने चिगिस्तक बेटी दैनन तेसोत अस्पताल अरूले प्राथिमिक ताका आधारमा अरियो पॉइलोर रातो गरी इमर्जेंसी का सया छुट्याँने गरेका छन तर सीमिस सया का कारण आय जाती सबै बिरामिलाई बर्ना गरना गारवने अस्पताल बताँ छन समिधान ले आधारबुद स्वास्ता शेवालाई नीशूल का गरने बने को छा तर सरकारले 100 रुपाई इमर्जेंसी सेवाने दिना सकेको छाई न यस बारे स्वास्ती मंत्राले बेखबर बने छाई न नागरिकले आकस्मिक कुपचार सेवा समेत नपाई रहेको अवस्तामा मंत्राले का अधिकारियेरू आफुले चायरा मात्रा नवने बन्दै पजिने गरेका छन विशेजगरी अस्पताल अरुको शम्रचना बनी पुनर सम्रचना रिस्ट्रक्चरिंको आबजेक्ता चायर अउगला येको चायर अवने प्राथ्यमइक ताक साथ राखेको चायरा जन अब जनता को आवाज आजा हमिली साते इप्रदेश मासो देगा छाँ। अस्पताल को आकस्मिक सेवा कस्तो हुनु परछा। 24 घंटा मललव की साव शुत्रा रो एक दम मललव की कुई फास्ट ट्रीटमेंट दिने का लागी आकस्मिक सेवा को अतना जोरी नी हुनु चा। 24 घंटा मललव की साव दिली करने इस्थितिने हुनु परियों। करेंगे इमर्देंस यृरा अगारी लानी। पुस्को आधर्मा भुने यह स्तों खालको जानी। पदेषे भरी को समयश आवयो एँ उस्पिराल अर्गोँ उस्पिराल अर्गोँ अनुभवी डाक्टर राम्र मुपचार हनु परियो नी तीर बिदि एक चैसार अकसिन काशे सौन थे कह शार नो सारा नो पर्यापत हनु पर लग ढर दोक्टर को अभाब हुनु भाईना चीटो अनि सासर मा हुनु परज़ दिपोजित गर्यार मात्र प्राथमिक उपचार गर्दा विविन न विरामी अर्गोचे अकालमा जियान गई रागोचा एक दम एपेंटाइस को जरोरी छाई ताडा आमले रहे खरजान अलाई अनि त काई अर्गाः मात्र पौचार गर्दा वेरामी मात्र मात्र परज़ दोक्टर गर्यार को विविन वाखा गर्यार को वाश्ताँ यो 20 कंप दम नेखपाय मालिका उपाध्यक्ष सुभास संद्र निमौांको पार्थिव सरीर लाई बालुआ टारस्तित निवास मा राकिये को छा। निमौांको पार्थि राज के सम्मान क साथ पस्पदी आरे घाट मां अंतेश्ठी गरी देशा सर्भोच्च अदालत को सम्मिधाने के जलासले रुकुम पुर्वा को सदर मुकाम रुकुम कोडबाट गोल खाडा मां सारने ततकालीन मंत्री परिशत को निड़े बदर गरेगो छा प्रधाने आदिस बेश्वंबर प्रसास स्वेष्ट सईत को सम्मिधाने के जलासले रुजार चवातर माग एगारमा ततकालीन प्रधानमत्री सर्वादु द्यवार नित्रतो को सरकारले रुकुम पुर्वा को सदर मुकाम उथा उत्तर गंगा कामपाली के बार गोल खाडा म तोकनी निड़े बदर करेको हो समयधानिक इसलासले आवश्यक मापदंड बनायर सदर मुकाम तोकन पनी परमादेश दियेको सा अधिवक्ता गणेस हमाल स्थानिय कृष्ण रेगमी राद दत्त बहादुर पस्नेतले द्यजार चवातर माग सत्तर गते सरकारलाई बीपक् प्रधान मंत्री पुष्प कमल दहाले देश्र जनतालाई परिणाम दिना राजनितिक इर कर्मचारी तंत्र ले जोखिम उठावन तयार रहुनू परने बतायका सान। रिपोर्ट कार को प्रस्तुती पसी प्रधार मंत्री दहाले जोखिम उठावन तयार हुने मनो विज्जानले मात्रा राम्रो परिनाम दिने बताय। उनले नीती तथा कारेक्टरम रा बजेटको मासिक स्वमिक्षा गरने प्रकिर्याको राम्रो सुरुआत भायको बताय। कारेकामा प्रधार मंत्री कारेले का स्वचिप गरित प्रस्ताद पांडेले रिपोर्ट कार मा गतबर्ष को तुल नामा येस आर्थिक वर्षमा आर्थिक परिशुचक मा राम्रो सुधार आयको बताय। रिपोर्ट कार मा सरकार का विफिन्न मंत्रा आलेले चालु आर्थिक वर्षमा संपादल गरेका काम रतेस्को प्रगति विवरान उल्लेक करियेको छा। जस्मा दुईहजार सत्ताइस ओटा टोल फ्रे नमर एगारा एगारा मा रा बारसे बयासी ओटा गुनासा इमेल फेस्बुक जस्ता सामाजिक संजार मारफ़त आयकाशन। स्वरकारे निकाय मा सिबा ग्राहिलाई दीने सास्ती, भ्रस्टाचार अनी मितता शड़क निर्मार मा धिलाई, खाने-पानी तथा बिजूरी लगायात का आम स्वरकार का विशे मा बड़ी गुनासा आयकाशन। स्वरकारे निकाय मारफ़त समाधान गरीने कारे लेले जरायकाशन। हालसमा हेलो सरकार मा 36,700 गुनासो दर्था भायको मा 21,800 फर्स्योट भायकाशन। सरकारे निकाय मा काम मा चित्त नवुजे, गुनासो गर्ना नागरिक लाई सहज होस भनेर, सरकार ले हेलो सरकार संचालन मा ले आयको हो। अब जनमत को अंतीम परिनाम जनमत मा हीजो हाम्र प्रस्ना थियू, विद्या बारिदी कारे क्रम संचालन गर्ना, स्ना तकुत्तर वा एमफिल कच्छा चलोगनी परनी सरकार को निरायला की भन्नी। ए, गुनस्तर सुधारने उपाय, वि, बेथिती अंत्य गर्ना, रसी, श्वायत तता माथिको हस्ता चेप। अब आजको प्रस्ना, जनमाद सरकार का काम प्रती नागरी का गुनासा किना बड़े का होलान। ए, काम रामरो नभायरा, बी, गुनासो गर्ने ठाउं भायरा, रसी, अपिक्छाने बड़ी जनमत को अंती इंपरिना, भोली बेलु का आठ बजे को कांतिपूर समाचार मा प्रशारां करने सहूं क्रिपैर NWS News Space AB वा सिटाइग गरी 34001 SMS करी, आपनों मत बेक्त गरनू हला नेपाली का अंग्रेस का महामत्री गयकन थापाले, दलहरूले गठ बंदन को राजनेती अंतिय करनू परने बताएका सहन नेपाली का अंग्रेस पोखरा महानगर सम्मेलन लाई संभोधन करदे महामत्री थापाले, गठ बंदन संस्क्रिती ले स्थेर सरकार दिना नौसके को भंदे यो परंपरा तोड़नू परने बताएका हुन गठ बंदन को भार ले निर्भाचन को सबल रा सुन्दर पक्ष समेत मर्देकवा गउनले बताए महामंत्री थापाले कांग्रेस को महादिवेशन 2022 साल को मंगशिर भंदाउता न जाने दावी समित करे का सन राष्ट्री प्रजातंत्र पार्टी का अध्योक्षे राजिंद्र लिंग्देन ले राज संस्थालाई देश को अभिभाव की अश्ण स्थाकरूप मां सुईकार करना प्रमक्तिन दल्लाई आग्रोह गरे का सन राप्रपाले आज़कार फरनमा गरे को विरोत सभामा अध्योक्षे लिंग्देन ले राज संस्थालाई अभिभाव की अभूमी कातिनों परने बताया का हुन उनले जनता बाट प्रत्यक्ष निर्वासित प्रधानमत्री हुने सासो की बेविश्था प्मलुक का लागी हिदकर हुने दाबी करे राजालाय अभिभाव की सवस्ता गुरुप मा गारी बणाँ जनता ने प्रतक्षे दिर्वाचिंकर में कारे गारी पर्धानमत्री का बेवस्ता गराव हुने सवा मार्फत राप्रपाले प्रस्टाचार महंगी नियंत्रड को पनी माग गरे को छा रत्न पार्क मा आयुचित विरुत सभाओं की राप्रपा का नेता तथा कारे करताले कार्फरंडों का बिविन्य स्थान बार्टर रियाली निकाले का थिये सुनसरी को चतारा धाम का धर्मगुरू सिद्ध बाबा भनीने कृष्ण दास गिरिलाई महिला अन्याई मा थी जबर्जस्ती करणी गरे को मुद्दा मा जिल्ला अदालत सुनसरी ले सफाई दिये को सा अदालत ले राय किताब मा अवियोग दावी नपुगे को फईसला गरे को सुनसरी जल्ला अदालत का तहसिलदार भरत मड़ी पोक्रे ले पताए जला अदालत सुनसरी का न्याएधिस हरी प्रसाद कोर्याला को इसलास ले अवियोग दावी नपुग ने भंदै आज गिरिलाई सफाई दिये को हो यह संगेपनी गिरिलाई 2027 तर मंक्सर बाइस कते जिला अदालत सुनसरी का तत्काले न्यायधिस और जुन प्रसाद को एरला को शञास ले सफाई दिये कुथियो जिल्ला अदालत को फैसला मा थी उच्छा अदालत पिराटनगर ले गिरिलाई सफाई दिने जिल्ला अदालत सुनसरी को फैसला उच्छा अदालत पिराटनगर ले बदर गरी दिये को थियो उच्वा दालत ले बदर गरे पसी सो मदापुन जिला दालत सुनसरी मां फ़र्क किये को थियो काटमंड महानगर पालिकाले 42 सना नगर प्रहरी हवल्दार निलम्बन गरे को था नगर प्रहरी का हवल्दार अपुको सी नगर साह का निर्क्षक फूली लगाई पसी निलम्बन गरे को हो गत अशार पच्छीषम महानगर पालिकाले नगर प्रहरी हवल्दार ने तेस्टो तहावार चउथू तहमा बढ़ुआ गरे को थियो तेसेले आधार बनाएने उन्हेर ले असेको फुली लगाए पसी महानगर ले निलमन गरेको हो यस्पी सेबन चान्विन गर्न महानगर ले तीन सतस्य समिती गठन गरेको शा समितीले प्रतिवेदन बुज्धामने समय समक लागी निलमन गर्यको महानगर प्रशासन प्रमुख दीपक अधिकारी रे जानकारी धिये बिरगन जेस्थित बाल शुधार ग्रिहामा गईराती भायको तना 20 घंटा पसे नियंत्रण मा आयको शा शुधार ग्रिह का बाल बाली का स्तानियर प्रहरी प्रशासन भी सहमती भाय संगई आज अपरानना सारे चार बजे पसी बाल शुधार ग्रिह को अवस्तार नियंत्रण मा आयको हो तीन साथ आगे भक्तपुर को बाल शुधार ग्रिहा बाटा लाईयेका अठार बाल बाली का लाई अनियत्रण पठावनी कानुले दियेको संपुन सुभिदा दिनी बसने कोठा को रामर वेवस्ता गरने रा सुरच्यमा खटियेका प्रहरी बाटा कुने किसिमको बाल प्र कांसर बिरुदा को खोब दिना सुरुगारेको सा स्वास्ते मंत्राले रिद हापताले इस्तित परपकार प्रशुती तथा इस्ट्रे रोग अस्पताल बाटा किसोरी हरुलाई ह्यूमन पैपिलोमा वाईरल एच्पीपी खोब दिना थालेको हो यो खोब पहिलो चरण मा 14 उमेर पूरा भायका रा 15 बर्श नो नागे का किशोरी लाई दियने छा खोब लगाउना का लागियू उमेर खुलने प्रमार लिये रा पुग्णो पारने हुन्छा एच्पी वी खोब अभियान पहिलो चरण मा साती प्रदेस का एक-एक अस्पताल बाटा सुरुभायको स सुदूर पस्तिम प्रदेस मा डड़े धुर आस्पताल मा खोब लगाईने छा पहिलो चरण मा साड़े 9,000 की सोरी लाई खोब लगाईने छा पहिलो खोब लगायको 6 माई ना भितर दोस्ट्रो खोब दीने स्वास्ति मंत्रा लेले जनायको छा अर्थार अभिकास ब्यापारीलाई भ्याई नभे हुने इद दिन एस बर्च भने पट्टे आर लागदा छन। ब्यापार हुने नहुने अन्योल मा रहेका ब्यापारीले कोबिड अगीको तुलणामा साठी प्रतिशत मात्रे सामान आयाद गरे पनी अहिले तही सामान बिकरी हुन्च उन्न यह किन छाएना कोबिड देखी खुम्चियको ब्यापार एस पाली फस्ट आने ब्यापारीको अपेक्छा थियो तेसाईले तीन बर्षपची सामान लेवना ब्यापारी एस पटक चीन फुगे तर ब्यापार सहजी करण का लागी बेंगली पनी सहेग गरे ना चाड़ परव लाए लच्चित गरेरा आयाद गरियेका सामन चाड़ परव पुर्वने देश का बिभिन्ना जिल्लामा पुर्यानू परछा तर खुद्रा बजार मा सामान को माग ने चाईना बजार तर अईले तिया पनी खास्त सही ना तापनी आसा बादी अब दसी त्यार आउन लायो अलिकरती एशो त्यारी गरना को बजार आगो मंदी को चापेटा माँ आमी अतिनती परताड़ी द्वाय का छो मतिशनले जस्ते बिगत मा जस्तो उत्षाइद भायर पर्यापतरुप माँ इंपोर्ट गरेरा आमी चाईन बेसमा सब्सक्रा आमी आई माँ आटमी श्यास अईली शाईना मुख्य सीजन में अपेक्चित व्यापार नहोदा व्यापारी निराश्चन। व्यापार नवर्नुक अरको कारण हो महंगी। उपभग्तालाई महंगी ले च्यापेको छा आपनुक कमाईले दयनीकी चलावने मुश्किल परेको उपभग्ता बताऊछन। व्यापार नवर्नुक अर्थिक मंदले पई सबाना मांचान। देखिन चा कान्तिपुर समाचार का लागी क्यामेरा मां सुरज खणका का साथ भरत रावल काठमंडो। साहकारी च्यत्रमा देखिये कैसमस्या समाधान का लागी सुझाव दिन गठित कारे दल्ले ही जो भुजायको रेपोर्ट कारी नवेन होने मां सरुकार वाला हरूले आजसंका जनाया काछन। बज़त करता हरू संच्यालक हरू को संपती बेजबिखन बाठ रकम फेरता होने मां विश्वस्त चैनन भने साहकारी संच्यालक हरूले साहकारी मां लगायको लगानी बाहिक औरू जायज जे था लिलाम करना नपाईने तरका करी का छन। योजनायाय। का सदशिया जयकांत राउत समी जपत खत को कारे दल्ले बज़त करता हो को रकम फेरता करना न सके साहकारी के संच्यालक हरू को जायज जे था विख्रीकरन सुझाब दिये गो छ तो बच़ान से बाइसकाल क्यिंद..? कि अंप में पिखेवा जेतरकाल कानतर से जहती । कि अंप सानुपनी धनाँद. जांसमा बीचलन छा, दुलीपे गरेगा छा, अपचलन गरेगा छा पने, तो राज्येले खाना को दायरे बते ले रारा, श्री संपत्युरा असल पर गरने को रोने सक्छा ये संगी का प्रतिवेदन कारिन्येन न भायकाले यो प्रतिवेदन पनी कारिन्येन मा आउने मा साकारी संचा लखर गवा आसंगाश्चा साकारी मा रकम फसे का बसत करता हरू भने कारे दले दिये को सुझाव कारे नुए ने भाय पनी रकम फिरता होने मा बिश्वस्ता चाहिनान की थियोर जाईर खाई सके पजी जती बनी मा इले पटक पटक बने आजू उहार को नाम मा बनी उहार को साकारी को करम चारी को आफंत को नाम मा बनी जगा लुका को अरू बनी को आम ले सुनेगा जाओ 2007 मा गवरी बहादुरकार की नियत्रतो को जाजबुज आयोगले 162 वटा साकारी मा समस्या रहेको अउले आयोग थियो तरह उक्ता सुझाव सरकारले कारी में नगर्दा अईले 500 साकारी मा समस्या देखियेको छा अब बचत फेर्था गरावना यो प्रतिवेदेन प्रहरी लाइजी मालकाई कारवाई अगी पड़ावनुपारने विग्येको सुझावचा अब बचत फेर्था आयोटा चाहिए ठगना का लागी स्ववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववव सवाकारी च्वित्र को अधियन के लागे ये संगी पनी छो पटक अधियन भायका थिये अब अंतरास्टे समासर उत्तर कोरियाली नेता कीम जोंग उन्ड रुसी राष्टपति व्लादेमिर पूटिन भी साज भेट बारता भायको साथ दुबई नेताबिस रुसको सुदुर्पूर वैस्तित भें टोज नी अंतररिक्ष प्रच्चिपन केंद्र मा भेट बारता भायको हो BBC का अनुसार भेट बारता मा कीम ले शामरा जिबाद बिरुद को लड़ाई मा एक जूठ हुने उले कर दे पुटीन को नेडायलाई संद़ी समर्थन गरने जनायका थी पुटीन ले भने भू उपग्रह निर्बाड मा स्वयको प्रतिव बदता जनायका थी पुटीन रा किम बीस को यो दोस्टो सिखर बारता हो बारता पच्य आयोजीत रात्री भूस मा किम ले युक्रेन मा थी रूसी आक्रमण को समर्थन गर्दे खराब शक्त बिरुद को लुड़ाई मा रूस बिजेई हुने बतायको अंतरास्टी संचार मा धिम ले जनायका सन यसते ही पुटिन ले उत्तर कोरिया संग को सम्भाब्बे शईनली सहे का बारेमा समित संकेत गरेको CNN ले जनायको सा कीम संग को बारता च्षेत्रिय तथा दुपक्षय मुद्धामा उपएगी भायको कीम को भनाये सा युक्रेन बिरुद्धको युद्धका लागी रूसते उत्तर कोरिया बाठा गोला बारुद्र हतियार की नकोजिरेको दाबी पस्तिमा मुलुक ले गरेका सन अमेरिकाले रूसताय हतियार आपुर्ति नगर्न उत्तर कोरियालाई च्वेतावनी दियेको सा रूस ब्रहमण कारक्रा मा कीमली स्वैनी उपकरान उद्योक्त था बिभीना स्वैचिक संस्ता समेद ब्रहमण गानेशन। बेट बारता को केही घंटा पसी उत्तर कोरियाले आजी चोंटो दोरीका दुयोटा बालिस्टिक छेप्यास्त्रा पच्छिपण करेकोशा। कारफंडो को अईतियासिक सहर हाडिगाउं का मुर्ता अमुर्ता संपदा सम्रक्षण का लागी गुरुयोजना निर्मार थालियेकोशा। कारफंडो महानगर पालिका पांस नमर वडार महानगर को संपदा भिभाको समन्वायमा हाडिगाउं को प्राचिन स्वरुप पनरुथान गरावने गुरुयोजनाको मुख्य लक्षे चा। तर संपदा अउत्खनन रप्पुनस्था पनामा पने चुनावती चा। हाणी गाउमा पाईले पिछे भेटिन चन प्राचिन मंदिर, प्रस्तर मुर्ती, चोईतिय, पाटी र सतल हरु। भेटिये का लिछविकालीन सिलालेक यो सहर को अईतिहासिक तथा पुरा तत्वेक बिशेस्ता हुन। बर्दो सहरी करण बीच लो फुन लागे का येस्ता सम्पदा सम्रच्षण का लागी महानगरले गुरुयोजना बनावन थालेको हो। हानिकाउमा पचास फिट भंदा अगला भवन बनावन नपाईनी, भवन को अग्र भागमा राकीने मौलिक सहलीका लागी महानगरले सहयोग गरने, भीत्री सहरी छेत्रलाई पोईदल मार्ग बनावनी, विकास का नाम्मा जथा भावी खन्न, तथा भथकाउना नपाईने लगायत का विशयलाई गुरु युजनामा प्राथ मिक्ता का साथ समावेश गरने चा गुरु याजन ट्यार गररा, ये चुरे आमी पूरु रा चाहिन वरा भाई संग छाल बल गररा, आमी काम शुरु गर्शंग हानी गावलाई पुर्व लिच्वी तथा लिच्वी कालिन सस्क्रतिर सम्पदा का लागी प्राचिन स्थान को रुप्मा लिइन छ येहाको सत्य नाराइन परिशर मा प्राचिन वस्तिर पुर्व लिच्वी कालिन मंदिर भय को प्रमार ये सगी का उत्खनन का क्रम मा भेटियेका छन इसा पुर्व दोस्रो सतावदिका पुरातात्विक अवसेश र अन्य सम्पदा भवन को जग ये स्थेत्रमा रहेको पुरातत्य विधरुले दावी गर्दे आयका छन तेही लिच्वी कालिनिति हांस को जलको दिनेगरी रुपान तरन को थालनी करनू गुरु योजना को लक्षे छ यहाँ चली आयका कति पए जात्रा किरात काल के निरन तरता मानीं छ जसमधे गहना खोजने जात्रा एक हो कि तेह वर्मा को योड़ा पटाको थाई पटाकोचा उन्डाकेरी तो पहला क्योव थंगे ताहरा area को फू अरू जी रू पटाकोचा उनी तेस्ते तेस्ते शीवाल नगा उरू पटाकोचा तेस्तो प्यताउ हो थाया संपधा सम्रच्छन को इसामा नसोची कन विकास मात्र बनने इसामा गरियू बनेचे सब नासीने बनेचे सब बना ठूलोच चुनोची ते कि को ईसामा गरियूर्य क हमंता ठूलोच टोच गरियू बनने रकैता सम्राइच को इसामा बनेचे सब बनने इसामा गरियू ओकलतीर चालिस बर्षागी येसवोडामा नौवटा पोखरी रहेकामा येवटा मात्र र पाच ओटा ढूगेधारामा पनी येवटा मात्र बाथी छा बिभिनन समय र पर्वमा चोद प्रकार का बाजा बजाईन थे भने अहिले 11 ओटामा मात्र सिमित भईको छा यहां लिच्छवी काल मा इस्थापना भयको मनमाने सुरी मंदिर, सत्यना रायन मंदिर तथा उत्खननन गरेर भेटिये का प्राचिन काल का भवन का जग, अंग्शु बर्मा को बड़ा पत्र रहे को डवली धन गडेश लगायत का 100E भन्दा बड़ी समपदा अब लोकन गर कांथिपूर समाचार का लागी क्यामरा मा सुरज खड़का का साथ स्रुजना बास्तोला कार्फांडू खेलकूद समाचार नमस्कार, कांथिपूर खेलकूद समाचार मा स्वागत्छा, आगामी असोज 6 गते बात चिन को होंग जाओ मा सुरु हुने 1900 एशियाली खेलकूद का लागी सरकार ले 21 करोड बजेट बेवस्तापन गरेको छ एशियाड मा नेपार ले 29 खेल मा प्रतिस परदा गरने स राश्ट्रिय खेलकूद परिशद ले 29 खेल का 24 खेलाडी खेल पदादिकारी इर एक से शोर करमचारी गरी 370 जना होंग जाओ जाने जनाएको छ परिशद ले एशियाड का लागे 30 करोड खर्सम लागने अनुमान करदे सरकार संग माग गरेको थियो तर आर्थिक संकट का कारण सरकारले दिना नसकने बताए पसी परिशद ले 24 करोड का लागे पहल गरेको थियो अन्ते मा 21 करोड बेवस्थापन गरीएको छ बजेट के कारण अब एशियाड को कुने पने कार्य न रोकीने रास्ट्रिय खेलकुद परिशादले जनाएको छ यो ब्यवस्तापन राश्ट्रे खेलकुत परिशादले जिये जस्तो निर्णे भाहर ही जो गरिगुछा एक्षै स्वारो वईट पठागली त्यो निर्णे अनुसार विलेज खर्चा त्याको लोकल अर्गनाइजिंग कमीटी ले निर्धारन गरिको रकम पचास्टलर प्रति भीक्ति को धरले पिन आमले जम्मा गरिशागे गाचुँ पकेट खर्चा हमले जती दिनी भनेर आमले निर्णे गरेगाचु त्यो अनुस प्रधान मंत्री पुस्पक कमल दाहले भोली अशियाड मा शहवागे हुने तुनी सितता साहिए। अशियाड का लागी हुने खेलाडी लाई विदाई गरने कारिक्रम शा तेसपची आफनो समय अनुकूल खेलाडी हरू एशियाड का लागी हुम जाओ जाने शन। असो चार्गते देखी नेपाल मा हुने अंडर-19 साफ चैम्पेंचीब फुटबल का लागी दुई रिजव खेलाडी सहित नेपाली टोली को घोसना भायको शा। मुख्य प्रशिक्चक सुनेल स्ट्राष तले नेपाली टोली गोसना गरेको अख्य नेपाल फुटबल संगले जानकारे दियेको हो। नेपाली टोली को गोलकीपर मा जीयारत शेक रुविन बोगटी र अमित टमाटासन तेशेगरी नेपाली टीम को डिफेंडर मा सेमन्त थापा विशाल नेपाली विक्रम तामाग आयूस तेम्चेना अश्विन घुरासैनी दिपक थापा मगर निशांग पारांग देंग निशान्त तामांग र गौरब महरजन चन तीम को मिटफिल्डर मा कुशल देवजा लक्षु थापा प्रशांत लक्षम अविनास स्यांग्तान अनिल भोमजन धनशिंग भीक हरिश्राज भट्ट निरशकारकी र नेलसन तामांग राखियेको छ एनफाले खुला चनोट ब प्रशिक्षक्सोने ले दोई खेलाडी लाई रिजर्व राखेको बतायका सन नेपाले पहिलो खेल्मा पाकिस्तान र दोस्रो खेल्मा माल्दीव्स को सामना गरने सन नेपाली फुटबल खेलाडी ले एंटेरियर क्रुशियेट लिगामेंट एशियल को चोट को पचार मा 60 देकी 70 प्रति सत्चम्म छूट पाउने भायका सन एशियल को उपचार गरना नसक्दा खेलाडी ले खेल जीवन ने गुमावन उपरने अवस्था सा अखेल नेपाल फुटबल खेलाडी संगले बी एंट बी अस्पताल चंगा आजा उपचार मा सहुलेत संबंदी सम्झा गरेको हो संग्र अस्पताल 20 खेलाडी को चोट को प्रक्रिती हेरेर उपचार मा सहुलेत दिने सम्झावता भायको स सम्झावता अनुसार अस्पतालले उपचार मा 60 देकी 70 प्रति सत्चम्म छूट दिने सवने फुटबल खेलाडी का परिवार ले पनी उपचार मा 15 देकी बिक्रम लामा का अनुसार पिछडी एकु छेत्र र विपन्न खेलाडी ले सत प्रतिसत चमत छुट मा उपचार पाउने छन। समझाउता भयके दिन राश्ट्रेटिम्त खेलाडी लाई चोट संबंदी जानकारी बनी गराईएको थियो। एशिया कप को सुपर 4 मा भोली पाकिस्तान र श्रीलंका आमने सामने हुदेशन। स्रीलंका टाईर नतिजा भीहिन इस्तितिमा पनी उपादे नजिक पुग्ने सा। ही जो भारत संग को खेलागी समा स्रीलंका ओडियाई में 13 खेलेता अपराजी थियो। तर 244 रनको लक्षे पच्छियाएको स्रीलंका 122 रनमा अलाउट भयो। एता बाबर आजाम को नेत्रितमा रहयोको पाकिस्तान का लागी जीतको बिकल्प शाइन। तीव्रगतिका वलर नशिम सहा र हैरिश रोफ चोट क्रस्त हुदे प्रतियो गितावाटै बाहिर ये पची पाकिस्तान लाए जड़का लागे को स। नसीमलाई जमान खान र रोफ लाई सहनवाज दहानिले प्रति स्थापन गरेका सन। श्रिलांका संग पराजित भय एशिया कप को यात्रा सुपर फूर माने समापत हुने स। बारत संग को फराकिलो हार पची पाकिस्तान पुनार गमन को प्रयासमा स। कोलम्बो इस्तित आर प्रेमादासा इस्टेडे मा हुने खेल नेपाले समय अनुसाद्धियों सो पौणे तिन बजे शुरू हुने सा बरसाले खेल हुनन न सके अंक बाड़ी ने सा यो खेल का लागी रिजरवडे राखिये को छाइना खेल कूद समाचार अहले लाइ एती नाई कांतिपूर समाचार अहले लाइ सक्यों कांतिपूर टेलिविजन हेर दे गर्नु वला नमस्ते